प्रियाग राज में महाकुम्भ शुरू हो चुका है इस कुम्भ में हजारों लाखों की संख्या में पहुंचने की शधालूं की तादात नजरा रही है वहीं आपको ये भी बता दें कि यहां बावा साधूओं ने अपना डेरा जमालिया है जिहां इन सम्में सबसे ज़्यादा खास नजरा नागा साधूओं का भी देखने के लिए मिल रहा है गंटों की गूझती आवाज हर किसी के मन को आस्था का भाव दिखा रही है वहीं साधूओं की धुनी के दुवा से पूरा प्रियाग राज महक रहा है साधूओं के केम्प में जल रही है दुनिया बरवस ही सब का ध्यान अपनी ओर खेच रही है लोगों की मन में धुनी को लेकर कई जिग्यासाएं हैं लेकिन सबसे बड़ी बात एक और भी है कि नागा साधू अपने पूरे शरीर पर भवूत मलेक क्यों रहते हैं आखर इसका क्या कारण है दरसल नगन अवस्था में भस्म या भवूत ही उनका वस्तर होता है यह भवूत उन्हें पूरी सारी आपदाओं से बचाती है जैसे मच्छर या वाइरल होने से जिहां इसे नागा साधूँ का प्रमुक शंगार भी कहा जाता है बताते चले हैं यह भस्म भवूती या भवूत लंबी प्रक्रिया के बाद तयार होती है नागा बाबा या तो किसी मुर्दे की राख को शुद्ध करके शरीर पर मलते हैं या उनके द्वारा किये गए हवन की राख को शरीर पर मलते हैं या फिर यह है राख धुनी की होती है, आपको उता दें हवनकुंड में पीपल, पाखड, रसाला, बेलपत्र, केला, वेगव के गोवर को भस्म कहते हैं, इस भस्म की हुई सामिग्री की राख को कपड़े से छान कर कच्चे दूध में इसका लड़ू बनाया जाता है, इसे स बातों में चीम्टा, चिलम, कमंडल लिये और चरस का कश लगाते हुए, इन साधुओं को देखना थोड़ा सा अजीब भी लगता है, नेक्स्ट नाइन भक्ति सागर से आकाश की रिपोर्ट